दोस्त, इस वीडियो में हम बात करेंगे polkadot का। डॉट में आपको अभी कैसा मूवमेंट देखने को मिलता है, क्या है इसका सपोर्ट जोन है, क्या है इसका रेजिस्टेंस आपको देखने को मिलेगा। डॉट में उतनी स्ट्रॉन्ग रिकवरी नहीं हुई है जितनी रिकवरी आपको बाकी कॉइन्स में देखने को मिली है। तो यहाँ पे लोगों के अंदर डाउट पैदा हो रहा है कि क्या डॉट अपने ऑल टाइम हाई को ब्रेक करेगा या नहीं करेगा। तो इस वीडियो में ये सारे आपके डाउट क्लियर करेंगे और अगर आपने अभी तक एंट्री नहीं ली तो कहाँ पे आपकी एंट्री होगी, क्या आपको टारगेट देखने को मिलेगा, ये भी कवर करेंगे। तो दोस्त, यहाँ वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कहूँगा, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारे चैनल से रिलेटेड हर एक अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। साथ ही वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे टेलीग्राम का लिंक भी मिल जाएगा, मेक श्योर आप हमारे टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लें। अब देखिए, अभी अगर यहाँ पे हम polkadot के ओवरव्यू की बात करें तो करंट प्राइस आपको 5.6 के रेंज में देखने को मिलता है, 0.2% का अपसाइड मूवमेंट है। तो अगर आप मुझे रेगुलर फॉलो कर रहे हैं तो आपको याद होगा हमारी जो एंट्री थी वो 3.6 पे हुई है, तो उससे हम यहाँ पे टू डॉलर के अपसाइड मूवमेंट के साथ चल रहे हैं। अगर इसके हम 24 आवर के प्राइस फ्लक्चुएशन की बात करें तो ये आपको 5.4 से लेके 5.7 के रेंज में देखने को मिलता है। मार्केट कैप 7 बिलियन के ऊपर है। 24 आवर में इसके ट्रेडिंग वॉल्यूम 271 मिलियन की है। जैसे जैसे देखिए इसके ट्रेडिंग वॉल्यूम बढ़ेगी, इसके प्राइस में आपको ग्रोथ देखने को मिलेगा और एटलीस्ट आप अपना जो टारगेट है वो दस डॉलर तक रख सकते हैं डॉट में, अगर आपने बाइंग करी हुई है 3.6 पे तो। अब अगर इसके हम सप्लाई की बात करें तो सर्कुलेटिंग सप्लाई आपको 1 बिलियन के ऊपर देखने को मिलता है। टोटल सप्लाई भी 1 बिलियन के ऊपर है। मैक्सिमम सप्लाई इन्फिनिटी है, मतलब टाइम टू टाइम मार्केट में इसकी सप्लाई आती रहेगी, पर जो स्ट्रॉन्ग प्रोजेक्ट होते हैं उनकी सप्लाई को कंट्रोल किया जाता है। इनकी बर्निंग इवेंट भी होते हैं जिस वजह से सप्लाई को कंट्रोल करके और इसके प्राइस को राइज करवाया जा सकता है। अब अगर इसके हम इन्फो की बात करें तो यहाँ पे आपको इसकी वेबसाइट मिल जाएगी, यहाँ पे आप विजिट करके इसके फंडामेंटल के बारे में रीड आउट कर सकते हैं। इसकी कम्युनिटी में आप इसके ट्विटर हैंडल को ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पे आपको इसके लेटेस्ट अपडेट मिल जाएंगे। अब देखिए, किसी भी कॉइन या टोकन में अपनी बाइंग करने से पहले आपको उसके यूज़ केस के बारे में, उसके फंक्शन के बारे में पता होना चाहिए। तो जो डॉट का फंक्शन है ये दो ब्लॉकचेन्स को आपस में जोड़ता है। तो अभी तक कोई भी कॉइन या टोकन नहीं है जो इसको रिप्लेस कर सके, इसलिए कहीं ना कहीं बियर मार्केट में भी इसकी इंपॉर्टेंट है। और धीरे धीरे जैसे जैसे हम बुल मार्केट के साइड में जाएंगे आपको इसके प्राइस में भी ग्रोथ देखने को मिलेगा। मेरे खुद के पोर्टफोलियो में है और जब मैंने अपनी बाइंग करी थी उसी टाइम मैंने वीडियो के थ्रू आप लोगों को भी बताया था बाइंग के लिए। अब अगर एक्सचेंज की बात करें तो अभी के डेट में बहुत सारे एक्सचेंज पे डॉट लिस्ट है, आप जिस मर्जी एक्सचेंज से अपनी बाइंग कर सकते हैं और अभी से भी आपको टू एक्स से लेके थ्री एक्स का ईजिली रिटर्न मिल जाएगा। अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो आप इसको बाय करके होल्ड कर सकते हैं। तो दोस्त आप देख सकते हैं अब हम आगे हैं ट्रेडिंग व्यू पे, यहाँ हम डॉट का पेयर देख रहे हैं यूएसडीटी के साथ। पहले हमने यहाँ फोर आवर का टाइम इंटरवल लिया हुआ है। फोर आवर के टाइम इंटरवल पे अगर इसके हम पैटर्न की बात करें तो देखिए हमारे जो टारगेट थे उसको अचीव किया था डॉट के प्राइस ने और उसके बाद से मार्केट में करेक्शन देखने को मिला। धीरे धीरे हम आए थे 200 के ईएमए के पास। तो यहाँ पे मैंने आपको बोला था 4.8 पे कि आपने अपनी बाइंग करनी है और इसके बाद से आप देख सकते हैं कि कंटिन्यूसली आपको अप ट्रेंड देखने को मिल रहा है। तो जब किसी भी कॉइन या टोकन का प्राइस राइज करना स्टार्ट होता है तो उसमें कंटिन्यूसली आपको बुलिश पैटर्न फॉर्म होते हुए देखने को मिलते हैं। जैसे कि मैंने डिस्कस करा था सुबह ही अपनी वीडियो में बिटकॉइन के तो अभी अगर आप डॉट को देखेंगे तो यहाँ पे भी आपको असेंडिंग ट्रायंगल ही फॉर्म होता हुआ देखने को मिला है, जिसका ब्रेकआउट हो गया है। इसके साथ प्लस में जो हमारे ईएमए हैं इनका डायरेक्शन आपको अपसाइड में देखने को मिलता है। शाम को मैं अपना लाइव सेशन लेके आऊँगा जिसमें मैं आपको ईएमए के फंक्शन बताऊँगा। अभी के लिए इन शॉर्ट में अगर मैं आपको बताऊं तो प्राइस इसका राइज करने वाला है। अब देखिए, अगर आपके हम एंट्री लेवल की बात करें तो आप अभी एक सीपीएम पे एंट्री ले सकते हैं 5.6 पे, और यहाँ से जब मार्केट में करेक्शन होगा तो 5.5 पे आपकी एक डिप्ट एंट्री हो जाएगी। इसके ऊपर ऊपर अभी डॉट का प्राइस होल्ड होगा, क्योंकि जो हमारा रजिस्टेंस है जिसका हमने ब्रेकआउट दिया है वहीं अगर प्राइस डंप होगा तो सपोर्ट के रूप में काम करेगा। अभी मार्केट में कोई खास वॉल्यूम नहीं है डॉट के, पर अगर यहाँ पे रिकवरी स्टार्ट होगी तो ये आपको अच्छा खासा, मतलब जो मैंने आपको बताया है दस डॉलर का मिनिमम टारगेट देगा और उसके बाद से बारह का पंद्रह का आपको टारगेट देखने को मिल सकता है डॉट में। अब अगर इसके साथ इसके हम डेली टाइम इंटरवल की बात करें, क्योंकि अगर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो आपको इसके डेली टाइम इंटरवल पे फोकस करना पड़ेगा। तो आप देख सकते हैं कि बॉटम लगने के बाद कंटिन्यूसली यहाँ पे आपको अप ट्रेंड देखने को मिला है और धीरे धीरे यहाँ पे जो मैंने आपको फोर आवर के अकॉर्डिंग पैटर्न बताया वही पैटर्न आपको यहाँ पे भी फॉर्म होता हुआ देखने को मिलता है। मतलब यहाँ पे भी असेंडिंग ट्रायंगल ही फॉर्म हो रहा है। और इसके साथ ही मैंने प्लस में आपको बताया था कि यहाँ पे आपको गोल्डन क्रॉस की फॉर्मेशन देखने को मिल रही है। अब गोल्डन क्रॉस क्या होता है, जब भी हमारा फिफ्टी का ई एम ए टू हंड्रेड के ई एम ए को ब्रेक करता है ऊपर के डायरेक्शन में तो उसको हम गोल्डन क्रॉस बोलते हैं। ये बुलिश होता है मार्केट के लिए, मतलब इसका प्राइस यहाँ राइज कर सकता है। और यही क्रॉस ओवर अगर डाउन साइड में होगा तो उसको हम डेड क्रॉस बोलते हैं, मतलब प्राइस डंप होने वाला होता है। अब अगर मैं आपको इन शॉर्ट में बताऊं तो डॉट का जो प्राइस है वो राइज करने वाला है। आपकी यहाँ पे एंट्री हो सकती है 5.5 के लेवल पे, क्योंकि ओवरऑल डेली के अकॉर्डिंग हम असेंडिंग ट्रायंगल का पैटर्न फॉर्म कर रहे हैं। रेजिस्टेंस का अगर ब्रेकआउट नहीं होगा तो आपको एक डंपिंग देखने को मिलेगी 5.5 के लेवल तक, और उसके बाद से आपको मार्केट में रिकवरी देखने को मिलेगी। टारगेट अगर हम आपकी बात करें तो आठ डॉलर का, दस डॉलर का, पंद्रह डॉलर तक आप अपना ईजिली टारगेट रख सकते हैं। और उसके बाद से अगर ये अपने ऑल टाइम हाई के रेंज में जाता है तो पचास से साठ डॉलर का आपका टारगेट हो सकता है। मतलब टेन एक्स तक का आप अपना टारगेट जो है वो एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं अगर आप पेशेंस के साथ इसको होल्ड करेंगे, क्योंकि जैसे आपको दो साल बियर मार्केट देखने को मिला है वैसे ही ये दो साल का टाइम लेगा अपने ऑल टाइम हाई को अचीव करने में। तो होप आपको ये वीडियो का अपडेट अच्छे से समझ आ गया होगा। मैंने आपको आपका बाइंग रेंज भी बता दिया है और कौन सा पैटर्न फॉर्म हो रहा है ये भी मैंने बता दिया है। अगर आपका फिर भी कोई डाउट रहता है तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। अभी जो आप सीपीएम देख रहे हैं यहाँ पे भी आपकी बाइंग हो सकती है। मैंने खुद इसको बाय करके रखा हुआ है 3.6 पे और इसको मैं सेल करूँगा एटलीस्ट ट्वेंटी डॉलर के प्लस जाके, तो आप मुझे भी फॉलो कर सकते हैं। बाकी कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले आपने अपने बिहाफ पे रिसर्च जरूर करना है। मैं आप लोगों का कोई फाइनेंशियल एडवाइज़र नहीं हूँ। तो मिलते हैं आपसे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।